गुजरात राज्य में आज तक कोविड 20-19 के जितने पेशंट्स टोटल आये हैं, 58 जितने पेशंट्स पॉजिटिव सिम्टम्स वाले टेस्ट करके प्रस्थापित किया गया है। इन में से जिलावाइस अगर इसका एक ब्रेक अप देखा जाएं तो अमदाबाद के एक्विस, सूरत के साथ, राजकोट के आठ, वडोदरा के नौ, गांधी नगर नौ, भावनगर, कच, एक, एक, मैसाना और गीर सोमनाथ भी एक, इस तरह से हम देख रहे हैं कि टोटल 58 के हैं, जादा तर इनका जो है, ग्रूपिंग या क्लस्टरिंग, अमदाबाद, सूरत, राजकोट, वडोदरा, गांधी नगर में हुआ हैं, और ये भी, इन मो, अल्मोस्ट सभी केसिस में हम देख रहे हैं, या तो एकाद के दो फॉरण वाले भी आए हैं, पर उसके साथ उसरे राज्य से यहां आए हो, और 26 ऐसे केस हैं कि जो एक पॉजिटिव केस, जो विदेश से आए हो, या अंतर राज्य मुसाफरी करके आए हो, उनसे, उनके कॉंटक्ट में, उनके संपर्क में रहने की वज़ए से इन्हें ये बिमारी की चेप लगी हो, और आज सवेरे एक व्यक्ति के जिनको कोविड के पॉजिटिव टेस्ट का भी एक प्रस्थापित हुआ था, उनका निधन हुआ है, ये 47 वर्ष के पुरुष हैं अमदाबाद के और ये लोकल ट्रांस्मिशन का केस है, और इस तरह से कुल गुजरात में अभी तक कोविड की वज़ह से ज इन नए केस जैसे हमने बताया तीन है, इसमें एक अमदाबाद के पुरुष जो 47 साल के हैं, जिनका दुख़द निधन भी हुआ है, इसके अलावा अमदाबाद की एक स्त्री जो 67 साल की हैं, वो भी लोकल ट्रांस्मिशन का केस हैं, और अमदाबाद के एक पुरुष जो 34 साल के हैं, ये मुंबई ट्रावल करके आये थे और उनको भी पॉजिटिव हुआ है, इसके अलावा हम बिलकुल सबको आश्वासन देना चाहते हैं कि निशित तोर पर हमारे पास परियाप्त मात्रा में अब कोविड हॉस्पिटल्स की सुविधा है, बेड्स, रूम्स और एक बारीकाई से एक एक चीज का रिव्यू हमारे माननीय मुख्यमंतरी श्री विजहरुपानी साहब और हमारे माननीय नायब देप्यूटी चीफ मिनिस्टर श्री नितिन भही पटिल साब के लीडर्शिप में होते हैं और कई ऐसे निरनाई भी रोज लेने में आते हैं ज सब के सहकार से अभी तक हम इसे अच्छी तरह से डील करते आए हैं और बिल्कुल सब से विनंती करेंगे कि घबराएं नहीं पर ये जो सामाजिक अंतर की बात है एक दूसरे के बीच जो फासला रखना है ये बिल्कुल फिजिकल डिस्टन्स अगर रखें तो हम इस केस में य ाओ तो हम इस अपहार हो मेरा आची बीच चीजिव जोल थैबे विम ऊवर फिन नहीं दोare ऑ़ना है ये झामाय है